नमस्कार दोस्तों, आज हम एक ड्रामा थ्रिलर कवर कर रहे हैं, अन्ना फ्रिट्ज की लाश नामक फिल्म। अन्ना फ्रिट्ज एक प्रसिद्ध और सुंदर अभिनेत्री का हाल ही में निधन हो गया है। मुर्दाघर में घुसे तीन युवक उसे अशोभनीय सुंदरता से मोहित देखें। वे अजीब विचार रखने लगते हैं। शुरुआती दृश्य में अन्ना फ्रिट्ज का शरीर दिखाया गया है। मुर्दाघर ले जाया जा रहा है। पृष्ठभूमि में पत्रकार बात कर रहे हैं। अन्ना कितने लोकप्रिय हैं के बारे में। वे उसके जीवन के काम के बारे में एक के रूप में बात करते हैं। अभिनेत्री और उल्लेख करे कि वह अचानक कैसे हुई। एक रात की पार्टी में मर जाता है। पत्रकारों का कहना है कि उसका शव परीक्षण अगले दिन मौत की उम्मीद है। इस बीच पाँव सुरक्षित रूप से वितरित होने के बाद अन्ना के बेजान शव को मुर्दाघर में भेजा। उसकी एक तस्वीर लेता है। इवान और जावी जो पाँव के दोस्त हैं, अस्पताल पहुँचे। वे उससे पूछते हैं कि क्या उसके पास और तस्वीरें हैं, लेकिन उसने मना किया। यह हमें सूचित करता है कि उसके लेने के बाद तस्वीर उसने अपने दोस्तों को भेजी। तीनों फिर अस्पताल के बाहर जाते हैं, जहां वे पीते हैं। इवान और जावी दबाव में लेटिंग। वे अन्ना के शरीर को देखते हैं और वह सहमत है। जावी के रास्ते में है, अनिच्छुक और कहता रहता है कि यह एक बुरा है, उनके बिना अंदर जाने का विचार प्राधिकरण, लेकिन इवान उससे आग्रह करता है। इसके तुरंत बाद वे मुर्दाघर पहुंच जाते हैं। पाओ अपने दोस्तों को ले जाता है अन्ना का शव देखने और इवान उसके शरीर को रोमांटिक रूप से छूता है। यदि संभव हो तो इवान जोर से सोचता है एक लाश और पॉवेल के साथ बनाने के लिए। जवाब है कि लार का उपयोग किया जाना चाहिए। स्नेहन। यह पूछे जाने पर कि क्या वह इसे जानते हैं, पिछला अनुभव पॉवेल ने स्वीकार किया कि उसके पास है एक और की लाश के साथ बनाया गया साल की लड़की। इवान तो कहता है कि वह साथ बनाना चाहता है अन्ना, लेकिन जावी को यह विचार पसंद नहीं है। पॉव जावी को अंदर एक कमरे में ले जाता है मुर्दाघर, जबकि इवान खुद के साथ आनंद लेता है अन्ना की लाश। इवान के हो जाने के बाद पाओ उससे पूछता है कि यह कैसा है था और उसने जवाब दिया कि यह एक था।
शानदार अनुभव। यह पॉव को भी इसे आजमाने के लिए प्रेरित करता है और वह अन्ना के साथ बाहर जाने के लिए आगे बढ़ता है। इस बीच जावी किस बात से नाराज़ है? वे कर रहे हैं और वह दोष देता रहता है। उनका अनुसरण करने के लिए स्वयं, हालाँकि उनके अभद्रता के कार्य के दौरान, अन्ना अचानक जीवन में लौट आए और खुल गए। उसकी आँखें जबकि पाँव साथ बना रही है। उसकी पाँव चिल्लाता है जब उसे यह पता चलता है और दूसरे कमरे में आते हैं। जावी रेस्टरूम में जाता है और अन्ना हो जाता है। एक कप पानी ताकि वह कुछ ले सके। ताकत। उसे कपड़े का एक टुकड़ा भी मिलता है जो वह उसके शरीर को ढकने में इस्तेमाल करता था। तभी उन्हें किसी के आने की आवाज़ सुनाई देती है। जल्दी से अन्ना के शरीर को ढक दो और छुप जाओ जब अन्ना स्टिल में मुर्दाघर परिचारक आता है। बोल नहीं सकता इसलिए कार्य करता नहीं है। क्या हो रहा है के लिए सतर्क। अन्ना ज़ोर से और ज़ोर से सांस लेती है, इसलिए वह मुर्दाघर का ध्यान आकर्षित कर सकते हैं। परिचारक लेकिन वह हेडफोन का उपयोग कर रहा है, इसलिए उसकी कोशिश नाकाम है। यह सुनिश्चित करने के बाद कि सब कुछ क्रम में है। मुर्दाघर परिचारक छोड़ देता है। पुरुषों को तब दो विकल्पों का सामना करना पड़ता है। वे या तो अन्ना के पुनरुत्थान की रिपोर्ट कर सकते हैं और हमले के आरोपों का सामना करना पड़ा क्योंकि कोई नहीं था। जिस तरह से अन्ना की सहमति हो सकती है, उन्होंने किया या वे उसे समाप्त कर सकते हैं और पॉव और इवान के दौरान अपने अपराधों को कवर करें। दोनों अपना गुनाह छुपाना चाहते हैं। उन्हें अन्ना को बचाने और लेने के लिए धक्का देता है। उन्होंने जो किया है उसके लिए ज़िम्मेदारी। तीन आदमी बहस करते हैं और जावी ने फैसला किया। अन्ना को मुर्दाघर से बाहर निकालने का समय आ गया है। जब वह दरवाजे पर जाता है तो उसे पता चलता है कि यह बंद है। वह चाबी माँगता है और पाँव कहता है कि चाबी बाहर है। वह समझता है कि मुर्दाघर परिचारक जब वह आया तो उसे बंद कर दिया होगा। पूर्व जावी ने इवान के चेहरे पर वार किया। मूर्खता से और दोनों में लड़ाई हो जाती है। कौन सा इवान जावी को फर्श पर धकेलता है और उसे घूंसा। पॉव ने इवान को जावी से घसीटा और वे पता चलता है कि जावी अनुत्तरदायी है। वे उसे बाथरूम में घसीटते हैं और शुरू करते हैं। जावी की मदद करने की सोच रहा है ताकि वह मर न जाए। इवान जावी से कहता है कि वे कोशिश करेंगे और उसकी मदद ले और जब मदद आए तो वह बस इतना कहना चाहिए कि उस पर हमला किया गया था। लुटेरों, इवान पाँव से अन्ना को लाने के लिए कहता है। टॉयलेट भी पाओ और इवान तो छोड़ दो। जावी और वे जाते हैं। जावी का खून साफ़ करने के लिए मुर्दाघर। जब वे चले गए तो जावी माफ़ी माँगता है।
अन्ना और पल मदद पाने का वादा। वह बाहर जाने में सक्षम है। क्षण भर बाद मुर्दाघर परिचारक जो सत्ता से पारी को संभालना है, आता है और दरवाज़ा खोलता है। पाँव उससे मिलने जाता है और किसी तरह उसे चारों ओर न देखने के लिए मनाता है। इस बीच इवान अन्ना का मुँह ढक रहा है, इसलिए वह मदद के लिए चिल्ला नहीं पाएगी। पाँव के सफलतापूर्वक डिस्चार्ज होने के बाद परिचारक वह खोजने के लिए वापस आता है। इवान रो रहा है क्योंकि जावी मर चुका है। पाँव भी रोते हुए नीचे चला जाता है, जबकि इवान स्मोक पाव का कहना है कि वे शायद आजीवन कारावास की सजा दी जाए। उनके काम लेकिन इवान का तर्क है कि वे जावी के शव को कूड़ेदान में डालेंगे। अन्ना फिर उनसे विनती करते हैं कि उन्हें जाने देना चाहिए। वह जाती है और कुछ न कहने का वादा करती है, लेकिन इवान कहते हैं नहीं। पॉव उसके साथ भी तर्क करने की कोशिश करता है, लेकिन इवान उसे बाहर खींचता है और पॉव को बताता है कि वह की हत्या के लिए एक सहायक होगा। जावी और यह कि कोई रास्ता नहीं है, अन्ना करेंगे। अगर वो ज़िंदा है तो चुप रहो। इस बीच अन्ना कुछ ताकत इकट्ठा करते हैं और वह जिस बिस्तर पर जाती है, उससे गिर जाती है। जावी का शरीर और उसका फोन वह के रूप में लेता है। क्या ऐसा पॉव और इवान अंदर आता है और इवान जल्दी से उससे फोन इकट्ठा करता है। वह फिर उन्हें बताती है कि उसने केवल फोन किया। उसके पिता और इवान फोन को देखते हैं पुष्टि करने के लिए। वह फिर पॉव को बताता है कि यह खत्म हो गया है और वे उसे बाहर निकालने का फैसला करते हैं। मुर्दाघर और सबके सामने प्रकट करते हैं कि वह जीवित है। रास्ते में जावी के सेल फोन की घंटी बजती है और इवान उठाता है। अन्ना चीखने की कोशिश करता है, लेकिन पॉवेल कवर करता है। के साथ एक त्वरित चर्चा के बाद उसका मुँह। अन्ना के पिता इवान ने उन्हें बताया कि यह एक शरारत है और उसे फोन नहीं करना चाहिए। नंबर फिर से पाओ और इवान फिर जल्दी से अन्ना को लौटाते हैं। मुर्दाघर जहां इवान ने उसे थप्पड़ मारा, वह उसे बताता है कि वह लगभग सफल हो गई और यह उच्च समय है कि वह अंत में मर जाए। इवान पाव को अन्ना को बांधने के लिए कहता है, जबकि वह कूड़ादान डालने के लिए बाहर जाता है। जावी का शरीर अंदर। उसके जाने पर अन्ना कोशिश करता है इवान को रोकने के लिए राजी करें, उसे समाप्त करना। वह उससे विनती करती है कि वह उसे इवान के सामने जाने दे। लौटती है और वह न बताने का वादा करती है। हर चीज में उसकी भागीदारी का कोई भी। वह तब इवान को पॉव करने का खुलासा करती है। गला घोंटकर हत्या कर दी, जबकि वह नहीं था।
वहाँ पाओ का कहना है कि वह जेल नहीं जाना चाहता और अन्ना को बांधने के लिए आगे बढ़ता है और भी उसके मुँह को प्लास्टर से ढक लेता है। फिर वह बाथरूम के अंदर जाता है। पाँव के चले जाने पर जावी के खून को साफ़ करें। एनी अपने बंधन से बाहर निकलती है और शुरू होती है। प्रवेश द्वार की ओर रेंगना। इस बीच इवान की थोड़ी देरी है। कूड़ा उठाने की कोशिश करते हुए बाहर, बिन क्योंकि वह देखता है कि कुछ कार्य करता है। एक चर्चा। उसके पास उनके लिए प्रतीक्षा करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। अपनी चर्चा समाप्त करें और पहले चले जाएँ। अपशिष्ट बिन प्राप्त करने में सक्षम होने के नाते मुर्दाघर में जाने पर इवान पता चलता है कि अन्ना बच निकला है। वह इस पर पाँव का ध्यान आकर्षित करता है और वे उसे खोजने के लिए अलग अलग रास्ते जाएँ। कुछ देर बाद एना लिफ्ट में जाती है और वह भागने वाली है जब इवान उसे ढूंढता है। इवान उसे वापस मुर्दाघर में ले जाता है और पॉव को सूचित करता है कि उसने उसे ढूंढ लिया है। पॉव फिर इवान को चुनौती देता है कि वह जावी को गला घोंटकर समाप्त कर दिया जब वह वहाँ नहीं था, लेकिन इवान ने इनकार कर दिया और कहते हैं, अन्ना सिर्फ़ पांव बदलना चाहते थे। उसके खिलाफ दोनों ने तब तक गला घोंटने का फैसला किया जब तक कि वह बंधी हुई चादरों के साथ सांस लेना बंद कर देता है। इसलिए उसके शरीर पर कोई निशान नहीं बचा है। वे फिर बाथरूम में जाते हैं और ले जाते हैं। जावी का शव कूड़ेदान में। इवान पॉव को साफ़ करने और ना छोड़ने के लिए कहता है। सबूत जबकि इवान का निपटान करता है। सबूत पॉवेल ने अन्ना के शरीर को साफ़ किया और उसे सफ़ेद चादर से ढक देता है। जैसे ही वह जाने वाला है, पाओ अन्ना को बताता है। दिखावा करने के लिए कि वह मर चुकी है और यह है। खुलासा किया कि उसने हत्या को नकली बनाया। इवान लौटता है और वे दोनों छोड़ देते हैं। कमरा जैसा कि वे प्राप्त करने वाले हैं। एलिवेटर इवान अपने बटुए की जाँच करता है और पता चलता है कि वह अपना कार्ड भूल गया है। मुर्दा घर। पाँव असफल रूप से उसे समझाने की कोशिश करता है। अपना कार्ड कहने के बजाय छोड़ने के लिए। वह इसे अगले दिन उठा लेगा। इवान दरवाज़ा खोलता है। अस्पताल के गाउन पर इवान उग्र रूप से पॉव का गला घोंटना शुरू कर देता है। उन पर सभी को दोष देने की साजिश करने का आरोप लगाया। उस पर वह अंत में यह घोषणा करना बंद कर देता है कि वह करता है। अब परवाह नहीं अगर पॉवेल जाना चाहते हैं।
जेल को। तभी एना चुपके से उसके पीछे आ जाती है और सर्जिकल के साथ उसे दो बार पंक्चर करता है। कैंची। इवान घाव से मौत के लिए खून बह रहा है। उसकी गर्दन की शक्ति यह कहते हुए रोती है कि इवान था। पहले ही कहा था कि वह चला जाएगा। अन्ना जो बार बार चुप रहते हैं। पंचर पॉफ फ़िल्म खत्म हो जाती है। जैसे अन्ना आंसुओं के साथ घूरते हुए दिखाई दे रहे हैं। उसकी आँखों में और उसके चेहरे पर खून के छींटे। दोस्तों, देखने के लिए धन्यवाद।